हाँ जी, स्वागत है आप सभी का फिर से आज की एक और नई वीडियो के अंदर। तो भाइयों, आज की वीडियो में आपके सामने खड़ा है Swaraj का 742 X T four star reverse PTO 2024 model. तो भाई आज की इस वीडियो में इस tractor का फुल डिटेल review करेंगे, इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में जानेंगे, क्या क्या इसके अंदर नए फीचर दिए गए हैं 2024 के अंदर और किस price के अंदर आपको tractor देखने को मिलने वाला है। तो सभी कुछ आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो भाई ये वीडियो को इसकी मत करना, वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जो भाई चैनल पर है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो भाई बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कीजिए इसकी बॉडी लुक से। तो बॉडी लुक से आपको सेम 855 के जैसा ही देखने को मिलेगा। इसके अंदर भी आपको एरोडायनेमिक सिंगल बोनट दे दिया गया है, जैसे कि आपको Swaraj 744 के अंदर और 855 के अंदर देखने को मिलता है। तो सेम बॉडी आपको ऐसी ही देखने को मिलने वाली है। तो tractor के अंदर जो मेन चीज़ होती है वो होती है इसका इंजन। तो इंजन की बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर आपको थ्री सिलेंडर पैंतालीस एच पी तैंतीस सौ सात सी का इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि 2000 रेटेड आरपीएम पर मैक्सिमम पावर जनरेट करता है और सतासी न्यूटन मीटर का टॉर्क इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। दोस्तों अब चलते हैं इसकी प्लेटफॉर्म के ओर। तो प्लेटफॉर्म आपको कुछ इस तरीके का नज़र आता है, जैसे कि आपको पहले से Swaraj 855 के अंदर देखने मिलता है और 744 के अंदर भी देखने मिलता है। तो सेम प्लेटफॉर्म आपको इसके अंदर भी देखने को मिल जाता है। काफ़ी ठीक ठाक प्लेटफॉर्म इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। तो अब चलते हैं सीट की ओर। तो ऊपर से आपको चेक करवाता हूँ इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कैसा है और इसका स्टीयरिंग कैसा आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है तो आपको थोड़े ओल्ड मॉडल के आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि आपको 2015-16 के अंदर देखने को मिलते थे, वही सेम डिट्टो देखने को मिलने वाले हैं। तो अब बात करते हैं इसकी गियर्स की। तो इसके अंदर आपको सेंटर gear शिफ्टिंग के अंदर आपको tractor देखने को मिलेगा। इसके अंदर आपको आठ फॉरवर्ड और टू रिवर्स गियर्स देखने को मिलने वाले हैं। बात कर लीजिए इसकी पीटीओ की, तो इसके अंदर आपको अड़तीस H P C R P T O देखने को मिल जाती है, जो कि 540 चक्कर निकाल के देगी 1000 रेटेड आरपीएम पर।
तो इसके अंदर आप
आपको अलग से कोई भी पीटीओ क्लच नहीं देखने को मिलेगा। तो एक ही क्लच के अंदर आपको डुअल क्लच देखने को मिलेगा। तो डुअल क्लच के अंदर आपको पीटीओ क्लच भी देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे आपको इसके अंदर या ये जो लीवर वगैरह है तो ये आपको देखने को मिल जाते हैं, हाइड्रोलिक लीवर, और यहाँ पे छोटी सी टूल बॉक्स वगैरह देखने को मिलती है, जिसमें आप अपने फ़ोन वगैरह को चार्ज कर सकते हो। बात कर लीजिए इसकी ब्रेक्स की, तो इसके अंदर आपको ऑयल इमर्स ब्रेक्स देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो इसके ब्रेक पैडल वगैरह। तो भाई एक बार आपको इसकी फ्रंट भी दिखा देता हूँ। तो ऊपर से कुछ ऐसा देखने को मिलता है। तो यहाँ से जो इसकी फ्रंट लुक है, तो फ्रंट लुक से कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। तो फ्रंट में आपको वही नॉर्मल हेलोजन लाइट देखने को मिल जाती है, नीचे आपको Swaraj की बैजिंग देखने को मिल जाती है और सिंगल बोनट आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। तो फ्रंट एक्सल की बात की जाए, इसमें आपको heavy duty not adjustable front axle देखने को मिलता है। तो इसको आप अपने हिसाब से कहीं भी एडजस्ट नहीं कर सकते हो, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो इधर में आपको Swaraj का दिखा देता हूँ एक बार। तो इसके अंदर आपको कितना डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। तो ये है भाई जो swaraj 744 का जो फ्रंट एक्सल है, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो इसको आप अपने हिसाब से कहीं भी एडजस्ट कर सकते हो, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। और जो आपका बयालीस के अंदर है तो उसको आप कहीं भी एडजस्ट नहीं कर सकते हो। बात कर लीजिए इसकी स्टीयरिंग की, तो इसके अंदर आपको सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग देखने को मिल जाता है। तो इसमें आपको सिंगल ही पावर देखने को मिलती है। तो भाई अब चलते हैं इसकी बैक प्रोफाइल में। तो बैक प्रोफाइल आपको चेक करवा देता हूँ क्या क्या आपको देखने को मिलता है इसके अंदर। तो यहाँ पे हम बैक चल रहे हैं, तो इसके अंदर भाई जो इसकी बैक प्रोफाइल है ना, तो एक नंबर आपको देखने को मिलने वाली है। तो इसके अंदर आपको रिफ्लेक्टर वगैरह और बोतल होल्डर वगैरह देखने को मिलने वाले हैं और डबल डबल डिस्ट्रीब्यूटर देखने को मिलने वाले हैं, जो कि हैवी ड्यूटी बहुत ही खतरनाक इसके जो डिस्ट्रीब्यूटर है आपको देखने मिलेंगे। थ्री टॉप लिंक देखने मिलेगा, बारह वोल्ट का एक सॉकेट देखने को मिलने वाला है, जिसमें आप अपनी ट्रॉली वगैरह को ऐड कर सकते हो, जिससे लाइट वगैरह जला सकते हो। और यहाँ पे आपको जो पीछे से इसकी हाइड्रोलिक अप डाउन कर सकते हो, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो ये इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाले हैं काफ़ी फ्यूचर। तो भाई बात कर लीजिए इसकी लिफ्ट कैपेसिटी की, तो इसके अंदर आपको 1700 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी देखने को मिल जाती है, जो कि 1700 किलो तक का वेट उठाने की इसकी क्षमता होती है। तो यहाँ पे आपका जो बैकग्राउंड इसका ये है, ये आपको देखने मिलते हैं। तो इसके आपको यहाँ पे जो इंडिकेटर वगैरह है तो आपको ये सिंपल ही देखने मिलेंगे। तो इसके अंदर आपको कोई भी एलईडी नहीं देखने को मिलने वाली है। टायरों की बात करें तो इसके अंदर आपको फ्रंट टायर सात पचास सोलह के देखने मिल जाते हैं और रियर टायर आपको चौदह नौ अट्ठाईस के देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपका जो ये साइलेंसर है तो इसके ऊपर आपको हीट गार्ड देखने को मिलता है, जिससे आपकी कहीं भी हाथ वगैरह ना लगे, तो आपकी सेफ्टी के लिए यहाँ पे हीट गार्ड भी दे दिया गया है। तो यहाँ पे आपको डबल डबल यहाँ पे पंप देखने मिलते हैं, जिसमें आपको पावर स्टीयरिंग का देखने मिलता है और इसमें एक हाइड्रोलिक का देखने को मिल जाता है। तो ये आपको इसके अंदर बहुत ही काफ़ी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। अगर बात कर ली जाए इसके एयर क्लीनर की, तो इसके अंदर आपको three stage oil bath air cleaner देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो अब बात कर लेते हैं इसकी जो भाई प्राइस की, तो प्राइस आपको क्या देखने को मिलने वाला है। तो भाई इसका प्राइस है जो कि सात लाख पैंतालीस हज़ार आपको देखने को मिलने वाला है ऑन रोड। तो स्टेट के हिसाब से आपको अलग अलग प्राइस देखने को मिल सकता है इसका, तो आप अपने स्टेट के हिसाब से चेक कर सकते हो। तो आप कहाँ से भाई वीडियो देख रहे हो तो भाई कमेंट करके जरूर बताना आपके यहाँ पे इसका प्राइस क्या चल रहा है। तो भाई यो यही अपडेट था इस वीडियो के अंदर। तो भाई वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो भाई वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।